वीवर्स कुछ ऐसे एडवांस ह्यूमंस जो अर्थ को छोड़कर गैलेक्सी के दूसरे प्लेनेट पर जाकर रहने लगे थे। पर अब वो एलियंस अर्थ के सभी लोगों को मारकर उनके बॉडी से सीरम बनाना चाहते थे, जिससे कि उन एलियंस की उम्र कुछ साल बढ़ जाती थी। अब तो गैलेक्सी के सारे प्लैनेट्स उन्हीं एडवांस ह्यूमंस के फैमिली के अंडर आते थे और अगर जल्दी कुछ नहीं किया गया तो अर्थ पे से इंसानों का नामो निशान मिट जाएगा। लेकिन एक लड़की जिसका डीएनए उन एलियंस की रानी से मिलता था, वो उनके प्लैनेट्स पर जाकर रानी की गद्दी अपने हाथों में ले लेती है। तो अब देखना है कि क्या वो लड़की एक सुपर सोल्जर के साथ मिलके उन खतरनाक एलियंस और म्यूटेंट्स को रोक पाती है जो सभी इंसानों को मारना चाहते थे। इस बारे में तो जल्द से जल्द पता करना पड़ेगा। कहानी की शुरुआत में हमें जुपिटर नाम की एक औरत दिखाई जाती है, जो कुछ पैसे कमाने के लिए लोगों के घर घर जाकर काम किया करती थी। एक दिन जुपिटर अपनी दोस्त कैथरीन के घर पर काम कर रही थी, तभी वो देखती है कि उसकी फ्रेंड को बहुत सारे एलियंस ने पकड़ रखा है और वो तो लिटरली इनविजिबल भी हो जा रहे थे। अब तो उन एलियंस ने कैथरीन के बॉडी पर कुछ एक्सपेरिमेंट करना स्टार्ट भी कर दिया था। जुपिटर ये देखकर बहुत ही ज़्यादा डर जाती है, इसीलिए अब वो मोबाइल से उन एलियंस की फ़ोटो लेने लगी थी। लेकिन शायद जुपिटर का बैड लक चल रहा था, तभी उसके मोबाइल पर उसकी मॉम का कॉल आ जाता है और अब उन एलियंस ने तो जुपिटर को देख लिया था। वो सारे एलियंस तो जुपिटर पर हमला करने चले आते हैं और अब अगले मोमेंट में जुपिटर और कैथरीन अपनी आँखें खोलते हैं। एलियंस ने तो उन दोनों की एक घंटे की सारी मेमोरीज उड़ा दी थी, जिसकी वजह से अब जुपिटर को पता ही नहीं था कि उन एलियंस ने उन पर हमला किया था। और अब जुपिटर वापस से अपनी नॉर्मल लाइफ जीना स्टार्ट कर देती है। जुपिटर को बहुत टाइम से अपने लिए एक टेलीस्कोप खरीदना था, लेकिन उसके पास तो उतने पैसे ही नहीं थे। तभी जुपिटर का कजिन वहां आकर उसे एक आइडिया देता है कि अगर वो अपने बॉडी के इंटरनल पार्ट्स बेच दे तो इसके बदले उसे काफी ज्यादा पैसे मिल सकते थे। जुपिटर एक टाइम पर तो इस आइडिया को बकवास समझती है, पर अब तो उसे अपने शौक पूरे करने के लिए पैसे तो चाहिए ही थे। इसीलिए वो एक क्लिनिक में पहुंच जाती है, जहां पर वो ऑपरेशन करा के अपने बॉडी के इंटरनल पार्ट बेचना चाहती थी। क्लिनिक के सभी डॉक्टर जुपिटर का ऑपरेशन करना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन उन लोगों ने तो जुपिटर के पैरों और हाथों को बंद कर दिया था, जिससे कि वो भाग ना पाए। उन सारे डॉक्टर्स की आंखें काफी अजीब लग रही थी। वो तो जुपिटर की बॉडी पर कुछ टेस्ट करते हैं और उनका ये टेस्ट सक्सेसफुल हो जाता है। इसके बाद तो वो एलियन जुपिटर को मारने जा रहे थे, पर तभी उस जगह पर केन नाम का एक आदमी आ जाता है, जिसने सभी डॉक्टर्स पर हमला करना स्टार्ट कर दिया था। और वो सब कोई डॉक्टर्स नहीं थे, बल्कि वही एलियंस थे जिन्होंने अपना रूप चेंज कर लिया था। और अब केन जुपिटर को बचाने के लिए उन सभी एलियंस से फाइट करते रहता है। वो एलियंस तो साइज में छोटे होने की वजह से केन के हमलों से लगातार बचते जा रहे थे, पर केन ने तो इसी टाइप के एलियंस को हराने के लिए बहुत ही ज्यादा ट्रेनिंग की थी और ट्रेनिंग में सीखी गई टेक्निक का यूज करते हुए केन ने तो सभी एलियंस को खत्म कर दिया था। इसके बाद तो केन जुपिटर को लेकर एक सेफ जगह पर आ गया था। उन दोनों में बहुत सारी बातें होती हैं और तब जाकर जुपिटर को पता चलता है कि केन एक सुपर ह्यूमन है जो इंसानों और जानवरों के डीएनए को मिलाकर बनाया गया था। केन के पास तो उड़ने वाले जूतों से लेकर बहुत ही एडवांस हाईटेक गैजेट भी थे। दरअसल जिस तरीके से हमारे अर्थ पर अलग अलग कंट्रीज होती हैं, वैसे ही पूरी गैलेक्सी अलग अलग इंसानों के प्रजातियों से बटी हुई थी।
केन बताता है कि सभी प्लैनेट्स पर क्वीन एब्रेसिक राज किया करती थी, पर उनके मरने के बाद सारी संपत्ति उनके बच्चों में बांट दी गई थी। उनके बेटे थे बेलम, कलिक और टाइटस, जिनके बीच गैलेक्सी के सभी प्लैनेट्स को इक्वली डिवाइड कर दिया गया था। इसके बाद केन जब जुपिटर को अपनी शिप में लेके जाने लगता है, तभी उन्हीं एलियंस ने केन के शिप को डिस्ट्रॉय कर दिया था। इसी वजह से वहाँ पर एक बहुत ही बड़ा धमाका होता है, जिसमें कि जुपिटर तेजी से नीचे गिरते जा रही थी, पर केन कैसे भी खुद को संभालता है और अपने उड़ने वाले जूतों की मदद से जुपिटर को जाकर बचा लेता है। पर अब उनके पीछे वो एलियंस पड़ गए थे। उन एलियंस ने तो केन पर लगातार फायर करना स्टार्ट कर दिया था, पर केन कैसे भी अपनी शील्ड का यूज करके उन सभी के हमले से बचता रहता है। पर वो एलियंस तो अपने सामने आने वाले सभी चीजों को डिस्ट्रॉय करते जा रहे थे। केन और जुपिटर तो उन एलियंस के एक शिप पर आकर गिर जाते हैं और वो तो एकदम तेजी से आगे बढ़ रहा था। अब केन ने बड़ी चालाकी से उस एलियन को स्पेसशिप से निकाल दिया था और वो दोनों खुद उनकी शिप में बैठकर आगे बढ़ने लगे थे। बाकी एलियंस भी समझ गए थे कि केन और जुपिटर उनके शिप में हैं, इसीलिए वो शिप को डिस्ट्रॉय करना चाहते थे। पर केन तो एक बहुत ही अच्छा पायलट भी था। अब तो उसने एक एक करके सभी एलियन के स्पेसशिप को खत्म कर दिया था। जब एक आखिरी एलियन उसके आमने सामने होता है, तब केन तो लगातार उसकी तरफ बढ़ना स्टार्ट कर देता है और शिप की बड़ी बड़ी विंग्स का यूज करके उस एलियन की शिप पर मार देता है, जिससे कि वो पूरा का पूरा डिस्ट्रॉय हो चुका था। पर अब केन और जुपिटर भी लगातार जमीन की तरफ बढ़ रहे थे, लेकिन केन ने अपने उड़ने वाले जूतों की मदद से जुपिटर को बचा लिया था और अब वो उसे लेकर एक सेफ जगह पर आ जाता है। केन ने तो जुपिटर को अपने बहुत ही पुराने साथी स्टिंगर के पास ला दिया था और स्टिंगर भी एक हाईली इंजीनियर्ड ह्यूमन था। लेकिन जुपिटर जब वहाँ पर आती है तब बहुत सारी मधुमक्खियाँ उसके आसपास आकर फड़फड़ाने लगी थी। लेकिन ताजुब की बात ये थी कि उनमें से किसी ने भी जुपिटर को काटा नहीं था। ये देखकर स्टिंगर जुपिटर के सामने अपना सर टेक देता है और उसे बताता है कि तुम कोई आम लड़की नहीं हो, बल्कि तुम इस पूरे ब्रह्मांड के रॉयल फैमिली की एक मेंबर हो। दरअसल इन सारी मधुमक्खियों के पास एक पावर होती है जो रॉयल फैमिली के ब्लड को आसानी से पहचान लेते हैं और वही लोग इन मधुमक्खियों को कंट्रोल भी कर सकते थे। स्टिंगर के हिसाब से जरूर जुपिटर का डीएनए क्वीन एब्रेसिक के फैमिली से मिलता होगा। दरअसल क्वीन एब्रेसिक के पूर्वजों ने ही अर्थ पर सबसे पहले इंसानों को जन्म दिया था, ताकि सही टाइम आने पर वो इंसानों को मारकर उनके बॉडी से एक ऐसा सीरम बनाने वाले थे जिससे उनकी पूरी फैमिली की एज काफी ज्यादा बढ़ जाएगी और वो सब हमेशा के लिए जवान रहेंगे। यहाँ जुपिटर जब केन को देखती है तब उसके बॉडी पर कुछ निशान था। केन बताता है कि उसके बड़े बड़े पंख हुआ करते थे, लेकिन क्वीन एब्रेसी के फैमिली वालों ने उसके पंख काट दिए थे। वो सभी एक दूसरे से बातें कर ही रहे होते हैं, तभी जुपिटर के पास कुछ मधुमक्खियां भिनभिनाने लगी थीं। दरअसल वो जुपिटर को खतरे का संकेत दे रही थी, इसीलिए अब स्टिंगर जुपिटर को लेकर एक सेफ जगह पर जाने लगता है और अब वहाँ बहुत सारे एलियंस और हंटर्स आ गए थे। केन तो उन्हें रोकने के लिए लगातार फाइट करते रहता है। वहीं दूसरी तरफ स्टिंगर जुपिटर को जब लेकर बाहर निकलता है तो वो एलियंस भी वहाँ पर आ गए थे और स्टिंगर ने तो अपनी गन से उन सभी पर वार करना स्टार्ट कर दिया था। पर तभी अचानक से एक हंटर ने स्टिंगर पर कैनन चला दिया जिससे कि वो दूर जाकर गिर जाता है। और अब बारी थी जुपिटर की, लेकिन जुपिटर ने तो वहाँ पर बहुत सारी मधुमक्खियाँ बुला ली थी और उन्हीं का यूज करके वो हंटर पर हमला करते रहती हैं। लेकिन कुछ देर बाद उन सभी लोगों ने जुपिटर पर एक साथ हमला कर दिया था, जिससे कि वो एकदम से अनकॉन्शियस भी हो गई थी। पर जैसे ही वो सारे एलियन जुपिटर को मारने जाते हैं, तभी उन सभी पर किसी अनजान एलियन स्पीशीज ने हमला कर दिया था, जो जुपिटर को खुद ही लेकर अपने स्पेसशिप में निकल जाते हैं। केन भी जुपिटर को ढूंढता हुआ वहाँ पर आ गया था और अब वो भी उनके स्पेसशिप को पकड़ लेता है, जो तेजी से अंतरिक्ष की ओर निकल पड़ी थी। काफी टाइम स्पेस में सफर करने के बाद वो सब अर्थ के जैसे दिखने वाले प्लेनेट पर आ गए थे और इस प्लेनेट पर क्वीन एब्रेसिक की बेटी कैलिक का राज था। केन तो अब उस स्पेसशिप से नीचे उतर गया था, जो कि एक सही मौका देख रहा था जुपिटर को जाकर बचाने का। जब जुपिटर अपनी आंखें खोलती है तब वो एक बहुत ही फैंसी कमरे में आ गई थी, पर अब वहाँ पर कैलिक आ जाती है और ये कमरा तो कैलिक का था। कैलिक जुपिटर को उसी यूथ सीरम के पास लेके जाती है जो इंसानों को मारकर बनाया गया था। और अब कैलिक जुपिटर को बताती है कि उसका डीएनए क्वीन एब्रासिक के डीएनए से काफी ज्यादा मेल खाता है, यानी कि जुपिटर इस चीज का यूज करके क्वीन एब्रासिक की पूरी प्रॉपर्टीज को क्लेम कर सकती थी। ये सारी वही प्रॉपर्टीज थी जिसे हासिल करने के लिए क्वीन के बच्चे मरने मारने के लिए तैयार थे। और अब ये सारी बातें सभी को पता थी कि जुपिटर ही क्वीन एब्रासिक की सारी प्रॉपर्टीज के मालिक होने वाली है और जुपिटर पे किए गए सारे हमले कलीग के बड़े भाई बेलम ने की थी, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि जुपिटर पूरी प्रॉपर्टीज की मालिक बन जाए। और कलीग जुपिटर का साथ इसीलिए दे रही थी क्योंकि जब वो सभी प्लेनेट्स की राजकुमारी बन जाएगी तब वो कलीग को भी उसमें से थोड़ा सा हिस्सा देगी। वो दोनों तो इन सभी के बारे में डिस्कस करते ही रहते हैं, पर तभी अचानक से वहाँ पर केन आ जाता है। केन ने तो अपने साथ कुछ ऑफिसर्स को भी लाया था जो जुपिटर को वहाँ से छुड़ाने में मदद कर सकते थे, लेकिन कलीग ने तो जुपिटर को रोका ही नहीं, क्योंकि उसे पता था कि जुपिटर जब पूरी प्रॉपर्टीज की मालकिन बन जाएगी तब वो उसकी भी मदद करेगी। कलीग तो जुपिटर को उसके आने वाले फ्यूचर के लिए बेस्ट ऑफ लक कहती है। इसके बाद जुपिटर केन के साथ उन ऑफिसर्स के शिप में आ गई थी जो उसे ऑरस नाम के प्लेनेट पर लेके जाने वाले थे, और ये सब इसलिए ताकि जुपिटर क्वीन एब्रासिक की सारी प्रॉपर्टीज को क्लेम कर सके। जुपिटर ने तो अब काफी कंफर्टेबल कपड़े पहन लिए थे, पर वो जैसे ही केन से मिलती है वो तो उसके पास जाने लगी थी, लेकिन केन जुपिटर में कुछ इंटरेस्ट दिखाता ही नहीं, क्योंकि जुपिटर अब उनकी पूरी गैलेक्सी की रानी बनने वाली थी। कुछ टाइम के बाद वो सारे लोग ऑरस प्लेनेट पर पहुंच गए थे, जो कि इंसानों का बर्थ प्लेस था, और यहाँ के रहवासी काफी ज्यादा एडवांस हो गए थे। और अब जुपिटर को मल्टीपल प्रोसेस से गुजरना पड़ता है और अब उसके बॉडी में ये टैग लगाया जा रहा था जिससे पता चल सके कि जुपिटर ही क्वीन है पूरी गैलेक्सी की। और अब जुपिटर ने क्वीन एब्रासिक फैमिली की सारी प्रॉपर्टीज को क्लेम कर लिया था। वो तो केन के साथ इस मोमेंट को काफी ज्यादा एंजॉय कर रही थी, पर तभी उनके पास कुछ हंटर्स आ जाते हैं जो जिब्रासिक फैमिली के सेकंड ब्रदर टाइडस के लिए काम किया करते थे। उन दोनों को तुरंत टाइडस के पास लेके आया जाता है, लेकिन टाइडस ने तो केन को जुपिटर से अलग कर दिया था और अब केन वहाँ की एक जेल में बंद था। यहाँ टाइडस जुपिटर को बताता है कि वो उसके साइड है। वो तो जुपिटर को अपने एक स्टोरेज रूम में लेके जाता है जहाँ पर यूथ सीरम के बहुत सारे बॉटल मौजूद थे।
टाइडस जुपिटर को बताता है कि एक सीरम की बोतल बनाने के लिए लगभग सौ इंसानों की जानें लेनी पड़ती थी। जुपिटर ये बात सुनकर तो एकदम से डर गई थी और टाइडस उसे समझा रहा था कि उसे भी ये सब जानकर काफी बुरा लगा था और अब वो ये सारी चीजें हमेशा के लिए बंद करना चाहता था। जुपिटर को तो टाइडस की बातें थोड़ी ठीक लग रही थी और अब टाइडस ने जुपिटर को शादी के लिए प्रपोज कर दिया था ताकि वो दोनों साथ में मिलकर इंसानियत को बचा सके। लेकिन जब टाइडस केन से मिलता है तब उसका असली प्लान सभी को पता चलता है। दरअसल वो जुपिटर के साथ शादी करके सारी प्रॉपर्टीज खुद के नाम करना चाहता था और जब ये काम हो जाएगा तब वो जुपिटर को जान से मार देगा। केन इस बात को सुनकर तो काफी गुस्सा हो जाता है, पर अब वो इसमें कुछ भी नहीं कर सकता था। टाइडस ने तो केन को मारने के लिए उसे दूर स्पेस में फेंक दिया था, पर केन स्पेसशिप से बाहर जाते जाते कुछ स्पेस सूट को लेकर चला जाता है। उसने कैसे भी करके वो सूट पहन लिया था, लेकिन अब केन वहाँ पर सिर्फ तीस मिनट तक ही जिंदा रह सकता था। पर लकीली उस जगह पर ऑफिसर के लोग आ जाते हैं जिन्होंने केन को अपने स्पेसशिप में लेकर बचा लिया था। केन ने तो ऑफिसर को टाइडस के प्लान के बारे में सब कुछ बता दिया था और अब केन अपने दोस्त स्टिंगर के साथ मिलकर टाइडस के वेडिंग की तरफ जाना चाहता था ताकि वो जुपिटर को मरने से बचा सके। उन ऑफिसर्स ने तो केन को अपनी सबसे बेस्ट फाइटिंग जेट दे दी थी, जिसे लेकर केन तुरंत टाइडस के पास चले जाता है। अब तो टाइडस ने जुपिटर को शादी के लिए कन्विंस भी कर लिया था और वो दोनों एक बहुत बड़े हॉल में शादी करने के लिए आ जाते हैं। जुपिटर तो बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल लग रही थी और अब उन दोनों की वेडिंग सेलिब्रेशन के लिए बहुत सारे लोग आए हुए होते हैं। लेकिन अब टाइडस के लोग उसे बताते हैं कि कुछ हंटर्स के प्लेन्स उनकी तरफ बढ़ते जा रहे हैं, इसलिए अब टाइडस ने उन सभी को मारने का आदेश दे दिया था। तो अब टाइडस की पूरी सेना हंटर्स के प्लेन के सामने खड़ी हो जाती है। केन तो कुछ ऑफिसर्स के साथ लगातार आगे बढ़ता ही जा रहा था, लेकिन अब उनकी टाइडस की पूरी सेना के साथ काफी ज्यादा लड़ाई होती है। टाइडस की सेना ने तो उनके सामने एक बहुत बड़ी दीवार बना ली थी, पर उन हंटर्स के प्लेन काफी ज्यादा एडवांस थे जो लगातार उन पर फायर करके रास्ता बना देते हैं। केन भी अपनी ड्राइविंग स्किल का यूज करते हुए उन सभी को पीछे छोड़ता हुआ आगे निकल जाता है। यहाँ दूसरी तरफ टाइडस जैसे ही जुपिटर को रिंग पहनाने जा रहा था, तभी केन अपने फाइटिंग जेट के साथ ही वहाँ पर आ जाता है। उसने तो टाइडस के ऊपर गन पॉइंट कर दिया था और इसी के साथ साथ केन ने जुपिटर को टाइडस के सभी प्लान्स के बारे में बता दिया था। वो तो टाइडस के इस बिहेवियर से काफी ज्यादा नाराज हो गई थी, इसीलिए वो टाइडस से शादी किए बिना ही केन के साथ वहाँ से चली जाती है। केन से मिलने के बाद जुपिटर ये बताती है कि उसे अब अपने अर्थ पर वापस जाना था ताकि वो अपने फैमिली वालों से मिल सके। केन जब जुपिटर को उसके घर पर लेके जाता है तब वहाँ की सारी चीजें बिखरी पड़ी थी और जुपिटर का कोई भी फैमिली मेंबर वहाँ पर दिखाई ही नहीं दे रहा था। जब वो दोनों घर के थोड़े अंदर जाते हैं तब वहाँ पर तो उन्हें बैलेम के कुछ आदमी दिखाई देते हैं। बैलेम तो जिब्रासिक फैमिली का सबसे एल्डर ब्रदर था और अब बैलेम ने तो जुपिटर की पूरी फैमिली को किडनैप कर लिया था, क्योंकि वो जुपिटर के फैमिली के बदले उससे पूरी गैलेक्सी की प्रॉपर्टी हड़पना चाहता था। और अब जुपिटर ना चाहते हुए भी बैलम को अपनी सारी प्रॉपर्टीज देने के लिए राजी हो जाती है। वो लोग तो जुपिटर को बैलम के पास लेके चले आते हैं और उनके पीछे पीछे केन और उसके सभी साथी जा रहे थे ताकि वो जुपिटर को सही सलामत रख सके।
लेकिन वो जैसे ही बेलम के प्लेनेट पर पहुंच जाते हैं तभी वहां के सिक्योरिटीज ने दरवाजा बंद कर दिया था और अब प्लेनेट की ग्रेविटी के कारण केन का ये बड़ा सा स्पेसशिप अंदर जा ही नहीं पा रहा था और अब तो उन्हें वापस मुड़ना पड़ता है। यहाँ दूसरी तरफ जुपिटर बेलम के पास आ गई थी। बेलम जुपिटर से उसकी सारी प्रॉपर्टीज उसे देने के लिए कहता है और अगर जुपिटर ने ऐसा नहीं किया तो वो उसकी पूरी फैमिली को खत्म कर देगा। जुपिटर वहाँ अपने सभी फैमिली मेंबर्स को देखती है जिन पर कुछ न कुछ एक्सपेरिमेंट किए जा रहे थे और अब लग रहा था कि जुपिटर को उसकी सारी प्रॉपर्टीज बेलाम को देनी ही पड़ेगी। यहाँ दूसरी तरफ केन उस प्लेनेट के अंदर घुस ही नहीं पा रहा था, लेकिन अब तो उसे कैसे भी करके जुपिटर को बचाना था, इसीलिए वो स्टिंगर की स्ट्रेटेजी फॉलो करता है और एक छोटे से स्पेसशिप में बैठकर उस बड़े से प्लेनेट की तरफ बढ़ने लगता है। प्लेनेट का पूरा एनवायरनमेंट केन के स्पेसशिप को तोड़ता ही जा रहा था। उसके शिप पर तो काफी तेजी से बिजली भी गिर रही थी, पर केन अपनी स्पीड बढ़ाते हुए तेजी से प्लेनेट के उस शील्ड की तरफ बढ़ रहा था जिसे कोई भी परमिशन के बिना पार नहीं कर सकता था। और अब केन सीधा उस शील्ड को तोड़ते हुए अंदर घुस जाता है जो बेलाम की ये बड़ी इंडस्ट्री में जाकर गिर गया था। यहाँ जुपिटर अपनी सारी प्रॉपर्टीज बेलम को देने वाली थी, पर उसे तो इस बारे में अंदाजा हो गया था कि बेलम के हाथ में अगर सारे प्लैनेट्स लग गए तो वो इंसानों को हमेशा के लिए खत्म कर देगा और उन इंसानों में तो जुपिटर की फैमिली भी शामिल होगी। इसीलिए जुपिटर वो कॉन्ट्रैक्ट साइन करने से एकदम रुक जाती है। और तभी वहाँ पर बेलम के कुछ लोग आ गए थे जो कि बताते हैं उनकी फैक्ट्री में बहुत बड़ी आग लग चुकी है और वो तो लगातार तेजी से बढ़ते ही जा रही थी। बेलम उन सभी को जाकर चेक करने के लिए कहता है, पर तभी उस जगह पर एक बहुत ही बड़ा ब्लास्ट हो गया था और अब वहाँ पर एकदम हीरो जैसे एंट्री होती है केन की, जिसने आते ही बेलाम और उसके सारे साथियों पर हमला करना स्टार्ट कर दिया था। केन तो लगातार उन सभी क्रिएचर से फाइट करते रहता है जो बेलाम के लिए काम करते थे। बेलाम तो अब जुपिटर को मारना चाहता था, पर जुपिटर तो उल्टा उसके ऊपर ही हमला कर देती है और इसके बाद तो वो अपने सभी फैमिली मेंबर्स को एक सेफ जगह पर शिफ्ट कर रही थी। केन तो लगातार उन सभी एलियन से फाइट करते रहता है, पर अब उस गैस फैक्ट्री में आग लगने की वजह से वो सारी जगह एकदम से जलना स्टार्ट हो गई थी। तो अब वहाँ के सारे लोग अपने अपने स्पेसशिप में बैठकर प्लेनेट से दूर जाने लगे थे, पर ऑफिसर के लोग वहाँ से भागने के बजाय केन की मदद करने वापस उसी प्लेनेट पर चले जाते हैं जो थोड़ी ही देर में पूरी तरीके से ब्लास्ट होने वाला था। वहाँ प्लेनेट पर जुपिटर और बाकी सारे लोग लगातार जमीन के अंदर गिरते जा रहे थे, क्योंकि प्लेनेट का अब पूरा स्ट्रक्चर धीरे धीरे डिस्ट्रॉय हो रहा था। केन ऑफिसर से कांटेक्ट कर लेता है और अब वो वहाँ पर फंसे सभी इंसानों को स्पेसशिप के अंदर डालते जा रहा था ताकि वो सब सही सलामत रहें। जुपिटर जब नीचे एक सेफ जगह पर आ गई थी तब वहाँ पर बेलाम भी आ जाता है, जिसने जुपिटर को गन पॉइंट पे ले लिया था। और अब ऐसा लग रहा था कि जुपिटर नहीं बचने वाली, लेकिन पता नहीं बुरे विलेंस हमेशा फाइटिंग के टाइम पर डायलॉग बाजी बहुत करते हैं और उसी मोमेंट का फायदा उठाकर जुपिटर ने बेलाम पर हमला कर दिया था। वो तो उसे बहुत ही ज्यादा मारती है और एक बहुत ही बड़े स्ट्रक्चर के ऊपर से फेंक देती है, लेकिन अब वो पूरी जगह टूटने की वजह से जुपिटर भी लगातार नीचे गिरने लगी थी और अब थोड़ी ही देर में वो पूरा प्लेनेट एकदम से डिस्ट्रॉय हो जाएगा। लेकिन अब एकदम सही टाइम पर केन आ जाता है जिसने जुपिटर को गिरने से बचा लिया था। लेकिन अब उनके सामने सबसे बड़ी चुनौती थी यहाँ से बाहर निकलने की, क्योंकि वो पूरी जगह एकदम से डिस्ट्रॉय होने वाली थी। केन देखता है कि ऑफिसर की स्पेसशिप वॉर्म होल की मदद से वहाँ से गायब हो रही थी, इसीलिए अब केन जुपिटर के साथ लगातार उनके तरफ बढ़ते रहता है और तभी उस वॉर्म होल ने अपने आसपास की सारी चीजों को अंदर ले लिया था और अब कुछ ही सेकंड्स में वो सारे लोग अर्थ के पास आ गए थे, यानी कि उन सभी का ये मिशन एकदम से सक्सेसफुल हो गया था। केन और जुपिटर तो अर्थ को इस तरीके से देखकर काफी खुश लग रहे थे और अब वो दोनों अर्थ पर आ जाते हैं। केन को तो अपने ये बड़े बड़े पंख वापस मिल गए थे, क्योंकि जुपिटर अब इस पूरी गैलेक्सी की क्वीन थी, तो उसने ही केन के पीछे की सारी सजाएं माफ कर दी और उसे उसकी खोई हुई चीज वापस दे दी। केन और जुपिटर तो रिलेशनशिप में भी आ गए थे और अब जुपिटर डिसाइड करती है कि वो अर्थ पर ही रहेगी और केन के साथ सभी प्लैनेट्स पर नजर रखेगी। इसी तरीके से हमारी ये स्टोरी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि सच में इससे मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके के मजेदार स्टोरीज ढूंढ कर लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सी या।